बारत और श्रिलंका के बीच खेले जा रहा है दूसरे बंडे मुकाबले में टीम इडिया ने गेरते पड़ते जबरदस तरीके से श्रिलंका के होसलों को पस्त किया बड़ी बात यह है कि आज का मुकाबला बेहत फसा हुआ रहा लेकिन रोहित शर्मा विराट कोली शुमन गिल के आउट हो जाने के बाद दिश्रे सयर के आउट हो जाने के बाद केल राहूल और हादिक पांडया ने बहतरीन तरीके से यहाँ पर पारी को ना सिर्फ सम्हाला बल्की सवारा भी मैच का पूरो बेहरा बता दे कि श्रिलंका के कपतान दसुन शानका ने टॉस जीता और टॉस जीत कर किया यहां पर पहले बैटिंगा फैस्ता उनका साफ कहना था कि हम पहले बले बाजी करना चाहते हैं पिछ पर रंस लगाएंगे बोल्ड पर और उसके बारती टीम की तरफ से दूसरा जो जटका दिया वो कुशल मेंडेस के रूप में लगा कुशल मेंडेस और फर्नांडो की वीच एक अच्छी साजेदारी हुई लेकिन उस साजेदारी को सत्रवे ओवर में तोड़ा कुल्दी प्यादव ने सीधा LBW आउट किया इसके बा गेंडों में 21 रन बनाकर उम्रान मलिक का शिकार बने विला गिले को यहाँ पर सिराज ने आउट किया 34 गेंडों में 32 रन उनों ने बनाया अक्सरपटेल ने उनका बहतरीन कैच प्लब का उसके बाद चमीका करूना रतने ने 25 गेंडों में 17 रन बनाया लाहरु कुमारा श पांच वर 26 रन कोई सफलता नहीं, उम्रान मलिक 10 वर 48 रन 2 विक्टें, कुल्दी प्यादब 10 वर 51 रन 3 विक्टें, अक्सर पटेल 5 वर 16 रन और एक महत्यपून सफलता जिसके जवाब में जब भारती टीम बल्ले बाजी करने उतरी तो भारत की शुरुवात बहत शांदार रही ताबर तोड अंदाज में रोहित और शुबमन गिल ने पारी की शुरुवात की, लेकिन 5 वे ओवर की आखरी गेट पर चमिका करवनारतने ने कुशल मेंडिस के हाथो रोहित शर्मा को कैच आउट कराया, 21 गेंदो में 17 रन बना कर रोहित शर्मा आउट हुए, इसके पारी को पूरे तरीके से ना सिर्व संभाला बलकि सवारा भी, जिसकी बज़ालत भारत ने शांदार प्रदर्शन किया, अब ये देखना होगा कि अगले मुकाबले में श्रिलंका किस तरीके से वापसी करती है, हलाकि आपको बता दें कि इस अंदाज से भारत का एक बार फसेगा, अगर टॉप ओडर को लापस होता है, तो फिर क्या एक एक एक्स्ट्रा बल्लेबास खिलाना चाहिए, ये एक बड़ा सवाल है, वहीं दूसरी तरफ, टीम इंडिया की तरफ से, यहां पर हार्दिक पांडिया, एक मदबूत इस्तंब निकल कर सामने आये हैं, गे